question number 281 factorize 6x square plus 17x plus 5 6x square plus 17x plus 5 तो हमें इसको factorize करने के लिए इसके middle term को split करना है और split करने के लिए x square का जो coefficient है 6 और यह 5 तो जनरल यह बच्चे इसमें क्या करते हैं 6 और 5 को पहले multiply करेंगे फिर उनका factors निकालते हैं तो हम इसमें अलग-अलग निकाल लेंगे तो इसमें आपका time save होगा तो यह होगा 2 और 3 और 5 से यह 1 तो प्राइम factors निकार रहे हैं 6 और 5 दोनों के मिला के 2 इंटू 3 इंटू 5 और हमें लाना है positive 17 तो इसको टू ग्रूप में divide करेंगे यह होगा 2 और यह 15 तो 2 प्लेस 15 यह हो रहा 17 तो हम इस combination को middle term में लेंगे यह होगा 6 x square plus 2 x plus 15 x plus 5 equal to और first के 2 term में इसमें common है 2 x 2 x कमल लेने से 2 का table में यह होगा 3 और x और यहाँ पर 1 और last के 2 term में common है 5 तो 5 कमल लेने से 15 होगा 5 3 जा 15 और यह 1 so equal to 3 x plus 1 फर्स्ट वाले term में बचेगा 2 x और लास्ट वाले term में 5 which is the required answer और यह है rough work ले ओड़ेगा ले ले खर और ले लेक 15 औरले में ग्योट आहाँ आपक्षर्ब का लेगा लेक्ष्टी आहाँ पर खवाले लेगा जगईवर्ग में खवाले ले तर एवाले खवाले लेले खवाले